Hey everyone, my name is Swati, your English educator from Magnet Brains और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं फिफ स्टांडर्ड में जो हमारी Marygold बुक है उसका सेवन्थ युनिट का एक बहुत इंटरिस्टिंग चाप्टर है और नेम अफ दे चाप्टर इस गुलिवर्ट ट्रावल्स which has been one of my favorite books since I was a child क्योंकि इसमें बहुत adventurous story है और बहुत सारी unexpected चीज़ें होती है interesting story है dwarves के बारे में, giants के बारे में अच्छा, imagine करो अगर आप किसी ऐसे world में पहुँच गयो जहां पे सब giant है एक ant जो है वो भी एकदम giant है और आप एक ant के जितने बड़े हो गयो मनलब जिस उल्टा कर लो कि जैसे ant इतनी छोटी सी होती है cockroaches जैसे होते उत्ते छोटे आप हो और आपके जितने बड़े ants and cockroaches है और बाकी हर कोई giant है ऐसा लगेगा ना पता नहीं कब कौन हमको कुछल देगा कब कौन हमारे पता पह रख देगा या फिर, you know, the life is going to be so miserable and tough so here we are going to read a story जिसमें ऐसा ही कुछ होता है so let's begin so now this Gulliver Travels actually it has been adapted from Jonathan Swift's Gulliver Travels so it's an amazing read summer vacation सारे है and I'm sure like if I have got some readers अगर आप सारे जो amazing बच्चे है उन में से कुछ ऐसे लोग है जिने books और especially adventurous books पढ़ना अच्छा रखता है तो Gulliver Travels को mark कर लिया जाए इसे जरूर पढ़ा जाए और मुझे बताया जाए कि कैसी लगी now before we read we have something when a person tells a story of his life in his own words it is called an autobiography अब हमारे पास दो words है एक है biography एक है autobiography so जैसे अगर मैं किसी की life के बारे में story लिख रही हूँ मानलो मैं महात्मा गांधी की life के बारे में story लिख रही हूँ तो उसको कहेंगे biography लेकिन अगर महात्मा गांधी अपनी life के बारे में उन्होंने जो खुद जो book लिखी हुई है तो जैसे अगर मैंने आपकी life के बारे में कोई story लिखी है तो मैं उसे बोलूँगी। मैंने मेरी student की biography लिखी है लेकिन मैं अगर अपनी life के बारे में अपनी story ko लिखूँँगी तो उसको मैं कहूँँगी ये मेरी autobiography है Understood? Gulliver, a sailor, was once caught in the land of giants So Gulliver जो है वो एक sailor है जो आप जो ship पे जो sail करते है So Gulliver जो है वो एक sailor है जो एक बार एक land में फंस जाता है एक strange से land में जिसमें बहुत सारे giants है Giant का मतलब क्या होता है? जो लोग बहुत ही huge होते हैं, बहुत बड़े होते हैं This is how he describes his experience और इस chapter में एक छोटा सा chapter है जिसमें उसका वो अपना experience describe करें So यह उनकी एक autobiography है On the 16th of June 1730, we discovered land अब यह जो थे, जो sailors थे, इनकी पुरी टोली थी यह बहुत महीनों से जो है sail करे जा रहे थे, करे जा रहे थे Finally, on 16th of June 1730 So हम 1700 की बात कर रहे हैं अभी हम 20s में हैं So आज से almost like बहुत साल पहले उन्होंने finally land discover किया Discover मतलब, discover कर मतलब क्या होता है कोई चीज़ जो already exist करती है उसे धूड़ना ठीक है Our captain sent a dozen men with whistles for water if any could be found अब क्या है, आप sea में travel कर दो, लेकिन क्या वो पानी आप पी सकते हो नहीं वो तो salty water होता है, तो जैसे ही land मिला तो क्या है, एक hope होती है कि maybe कहीं पे कोई चुटा सा leak होगा या कोई चुटा सा stream होगा जहां से जा कि आप पानी भर सकते हो, पानी is important तो जो इस captain के जो ship, sorry, इस ship के जो captain थे उन्होंने क्या किया a dozen men, मतलब almost 12 तेरा लोगों को है बोला जाओ इस land पे जाओ और जाके पानी धुंड के लाओ सब लोग अपने साथ vessels carry कर रहे थे, ठीक है, vessels मतलब बरतन carry किये थे सबने अपने साथ if could any could be found कि अगर कहीं भी पानी मिलता है तो उसको ले के आओ when we came to land we saw no river or spring nor any inhabitants जब हम उस island पे रुके, जब हम उस land पे रुके तब ना हमें वहां कहीं कोई पानी दिखा, ना कोई river दिखी, ना कोई spring दिखा, ना कोई inhabitants inhabitants मतलब जो लोग वहां पे रहते हैं, ठीके, तो जैसे हम लोग land के inhabitants हैं तो जैसे मैं भुपाल में रहती हूं, तो मैं भुपाल के inhabitant हूं inhabitant का मतलब क्या होता है, a person or animal that lives in or occupies a place ठीके, तो कोई जो वहां रहता है, जो उस place को occupy करता है तो उस island में कोई था ही नहीं, एकदम खाली island था I went on to explore, तो क्या है, ये भाई साब जो है, निकले थोड़ा कि भाई explore explore मतलब कुछ find out करने के लिए जब आप धूडने लग जाते हैं, उसे explore करना कहते हैं The country was barren and rocky, अब जो पूरी country थी वो barren हो गए थी barren का मतलब एकदम banjar, ठीके, barren का मतलब too poor to produce much or any vegetation एकदम जो rocky सी हो जाती है, जहां पर कोई पेड उग नहीं सकता, वो उसे कहते हैं, हम banjar जमीन, barren So the country was barren and rocky, पूरी बहुत rocks थे उधर पे I turned back to join the crew, अब जब मैं आगे बढ़ा, अके लिए के लिए मैं जा रहा था, जब मैं देखा कुछ भी नहीं है I turned back to join the crew, crew मतलब क्या होता है, जो आपके team members है उन सब को मैंने सुचा, मैं join कर लेता हूँ, only to see them getting into the boat and rowing for life to get to the ship अब क्या है, ship से ये लोग एक छोटी सी boat तक इस island पे आए थी क्या देखा उसने जैसी वो turn किया, कि उसने देखा जितने उसके companions से, जितने भी crew members थे वो सब के सब उस छोटी सी boat में बैठके अपनी life बचा के भाग रहे थे and Gulliver तो यहाँ छूट गया rowing का मतलब क्या होता है, जैसे आप boat को जब आप जो कर रहे हो, आप चला रहे हो चपू से तो उसको मतलब फटा फट जो कर रहे थे, so that they can not live and why, क्यों, इतने scared क्यों थे वो before I could reach them, I observed a huge creature walking after them in the sea अब इससे पहले कि मैं भी दोड के उनके पास पहुँशता, मैंने क्या देखा एक बहुत बड़ा सा creature था, मतलब बहुत बड़ा सा कोई आदमी था जो उनके पीछे भाग रहा था in the sea as fast as he could, और वो जितना fast भाग सकता था, उतना fast भाग रहा था the water of the ocean reached only till his knees ocean का जो पानी होता है, जहां हम डूब के मर जाते हैं, वो पानी सिर्फ उसके घुटनों तक आ रहा था, मतलब वो कितना यूज होगा however, the monster was unable to overtake the speeding boat however, जो यह monster था, अब इसको यह monster यह giant है, ठीक है, monster का मतलब क्या होता है कोई बहुत ही wicked सा person, cruel सा person यहां monster इसी लिए कहा गया है, क्योंकि वो बहुत ज्यादा बड़ा है, normal human range में वो आता ही नहीं है तो यह जो monster था, however, यह उस speedy boat को follow नहीं कर पाया, catch नहीं कर पाया, क्योंकि वो एक बहुत fast boat थी आगे क्या हुआ देखते हैं अब क्या हुआ उसने तुदंत एक हिल पे चड़ा वो ठीक है, उसके लिए वो हिल थी, देंगे क्या वो actually में कोई हिल था, हमें नहीं बता तो वो तुदंत जैसे उसने देखा, अरे वो giant तो उसके पीछे भाग रहे अगर उसने मुझे देख लिया तो अपनी जान बचाने के लिए वो तुरंथ turn हुआ और एक चड़ने लग गया अब उसने क्या क्या दोनों ही तरफ उसके बाली, बाली क्या होती है एक तरीके का जैसे गेहू होता है ना तो उसी तरीके का एक grain होता है वो ठीके बाली क्या होता है एक सीजेल होता है एक हारडी सीजेल होता है तो दोनों तरफ जो थे खेत थे बाली के और कौन भी था और कौन जो था वो 40 फीट जितना ऊपर बढ़ रहा था हमारा कौन जो होता है भुटा जो होता है वो इतना ही बड़ा होता है लेकिन उनका कितना था एक double एक building के ऊपर एक और building लगदो उससे भी बड़ा बड़ा था there was a fence to pass from one field to another और एक बहुत बड़ा fence था fence क्या होता है हमारे पास जैसे की fence का मतलब जो आप cover करते हो जैसे fields के बीच में आप तारों की जाड़ी लगा देते हो इस तरीके की होती है वो ठीक है तो वो इसमें जो तार लगा देते होता इसने क्या होता है कि कोई एक जगा से दूसरी जगा क्रॉस नहीं कर पाता उसको हम फेंस कहते हैं तो अब एक जगा से दूसरी फील्ड में जो segregate करने के लिए अलग-अलग करने के लिए उसमें फेंस लगे हुए थे अब वहां सीड़ियां थी लेकिन एक एक जो सीड़ी थी एक एक जो स्टेप था वो 6 वीट बड़ा था मतलब एक जो था वो almost इतना इतना बड़ा था I was trying to find a gap in the hedge when I discovered one of the inhabitants in the next field walking towards the fence I was trying to find a gap in the hedge अब वो क्या कर रहा था जैसे ये खेत है मानदो तो खेत में क्या होते हैं? ऐसी पूरी क्यारियां बनी हुई है ठीक है? पूरे all fence लगे हुए तो hedge मतलब जो छोटे plants होते है तो जो छोटे plants का group था तो उसने सुचा है बीच में कहीं थोड़ी बहुत जगा होगी तो मैं वहाँ से निकल जाओंगा hedge मतलब क्या होता है? A fence or boundary formed by closely growing bushes और shrubs तो बहुत पास-पास में जो होते हैं आप bushes या plants लगाते हो ना तो उसने सुचा है बीच में कहीं कोई जगा होगी तो मैं उधर से निकल जाओंगा तभी उसने क्या देखा? उसने देखा कि एक inhabitant मतलब वहाँ पे रहने वाला कोई एक आदमी था जो उस खेत की तरफ आ रहा था walking in the next field जो next field में था walking towards the fence वो fence की तरफ आ रहा था उसी fence में जहाँ पे वो था he was of the same size as the creature chasing the boat मतलब वो भी उतना ही यूज था जितना यूज जो previous creature था जो की boat को chase करा था वो भी उतना ही बड़ा था I was struck with utmost fear and astonishment and ran to hide myself I was struck with utmost fear मतलब मुझे बहुत ज्यादा डर लग गया utmost मतलब too much ठीक है? extreme मुझे बहुत ज्यादा जोर से डर लग गया and I was also astonished astonished मतलब surprise की इतने लंबे लंबे लोग इतने giants यहां कैसे आ गए है and वो दोड़ा अपनी जान बचाने के लिए he called in a voice much louder than a trumpet ठीक है? तो तभी जो है मतलब वो भाग रहा था वहां पे और उसने तुरंट एक आवाज आई वो आवाज इतनी जोर से थी ऐसा लग रहा था कि कोई भूपू बजराओ it sounded like thunder ऐसा लग था कोई बिजली कड़कती है तो कितनी जोर से आवाज आती है वैसी आवाज थी 7 monsters like him came towards the field ready to reap the corn अब क्या हुआ बोलो कौन को reap मतलब कौन जितने भी थे उन्हें तोडने के लिए reap मतलब cut or gather or crop जो आप ऐसे से काटते हो और उसके बाद आप उनको ले के जाते हो बेचने के लिए किसी भी चीज के लिए तो 7 to 8 giants monsters they all came to the field to fence it मतलब to reap it they carried a reaping hook which was very big अब एक बात बताओ इतना बड़ा आदमी है तो वो छोटा सा तो कुछ ले के जाएगा नहीं उसका जो hook होगा जिससे वो काटे का वो भी बहुत बड़ा होगा तो वो सब के पास वो hook भी था 1 1 of the reapers approached where I lay hidden I screamed as loud as I could अब वो छुपके तो बैठ गया था लेकिन फाइन एक बंदा वहां तक पहुँचा और वो जब reap करते करते पहुँचा तो जैसी उसने उसको देखा तो वो जितनी जो और से चिला सकता था जो गुलिवर था वो उतनी जो से चिलाया The creature stopped reaping picked me up between his thumb and four finger तो उसने एकदम से क्या किया वो जो काट रहा था उसने उसको रोग दिया और एक अपने अंगूठे और अपनी four finger से इस तरीके से उसको उठाया ठीक है And brought me close to his eyes और उसको उठा कि एकदम प्यास से दिखने के यह है क्या उठाया और अपनी आखों के पास लेके आया 60 feet above the ground उसकी height कितनी दी 60 feet And Gulliver was hanging 60 feet above the ground He looked at me with curiosity and blew my hair aside to get a better view of my face तो क्या किया He looked at me ठीक है उसने मुझे देखा और मेरे चेहरे पर क्या था बाल आ रहे थे तो उसने मेरे पर फुक मारी ताकि मेरा चेहरा उसको clearly दिखे He called his friends and gently placed me on the ground उसने फटाफट अपने सारे friends को बुलाया और gently मतलब धीरे से मुझे ग्राउन पर रख दिया They all sat on the ground to take a good look at me अब वो सब के सब बैट गए मुझे अच्छे से देखने के लिए I walked slowly backward and slowly forward pulled off my hat and made a low bow towards the farmers उसको समझ में नहीं आया क्या करना है तो वो पहले आगे बढ़ा और उसके पीछे गया और उसके बाद जो अपन इस तरीके से बो करते हैं अपनी उसने हैट निकाली और उनके सामने बो किया I tried to speak to them loudly in several languages अब जब travelers होते हैं उनको बहुत साही language आती थी आती है तो गुलिवर को भी बहुत साही language आती थी तो उसने ट्राइ किया उनसे communicate करने का उनसे बात करने के लिए different languages में Each time I did so the farmer who picked me up held his ear very close to me but in vain और जब भी मैं बात करने की कोशिश करता था जिस farmer ने मुझे उठाया था वो एकदम अपना कान पास में लेके आ जाता था सुनने के लेकि मैं क्या कह रहा हूं लेकिन in vain मतलब एकदम useless था वो क्योंकि कुछ समझ ही नहीं आ रहा था The farmer took me to his house and placed me at some distance on the dining table which was 30 feet high from the floor वो farmer क्या किया उसने मुझे बहुत ही properly मतलब मुझे बिलकुल hurt नहीं किया वो मुझे अपने घर लेके गया और घर जाके उसने मुझे डाइन टेबल पे रख दिया और वो डाइन टेबल 30 feet high था Dinner was brought in a dish 10 feet in diameter अब डिनर लेके आया गया तो जैसे हमारे यहां जो plates होती हैं वो इत्ती-त्ती सी होती है तो उनकी जो plate थी वो इधर से इससे भी उपर थी 10 feet of diameter The farmer's wife crumbled some bread and placed it before me तो जो farmer की wife थी उसने क्या किया Bread को ऐसे चूरा-चूरा कर दिया Crumble मतलब तोड़ दिया छोट-छोटे pieces में और मेरे सामने रख दिया मतलब भाई खाओ In the middle of the dinner, I heard a noise behind me तो जब हम लोग खा रहे थे उसके बीच में हमें पीचे से कोई आवाज आई It was the purring of a cat that was 10 times larger than an ox तो उसमें cat की म्याओं की आवाज आदी थी और वो cat कितनी बड़ी थी एक ox, एक bell के comparison में 10 times ज्यादा बड़ी थी The farmer's wife was stalking him और farmer की wife उसको stroke करे थी मतलब उसको सहला रही थी Then entered the farmer's one year old son in the arms of a lady अब आया farmer का एक साल का बच्चा जो उसके गोद में था On seeing me the child, me the table and put my head into his mouth तो जैसे उसने मुझे देखा, तो उसने तुरंत मुझे catch किया और क्या किया मुझे अपने मुझे अंदर खाने की कोशिश करने लगा I so loudly, so I yelled, sorry, so I yelled so loudly that the baby dropped me मैं इतनी जोर से चिलाया कि उस बेबी ने मुझे नीचे फेक दिया I would have broken my neck if the mother had not held her apron under me तो उसने बोला कि मैं जब गिरा वहां से, जब उसने मुझे अपनी हाथ में ले लिया था तो जब उसने मुझे drop किया, तो मेरा garden तूट जाता, मतलब मेरा जो गला है वो पूरा जाता लेकिन fortunately जैसे ही मैं जहां गिरने वाला था, तो वो जो lady थी, उसने उसका जो apron apron मतलब जैसे हम kitchen में जब काम करते हैं तो हम एक कपड़ा होता है जिसको इस तरीके से बान लेते हैं ताकि हमारे कपड़े गंदे नहीं हो तो उसको हम कहते हैं apron तो उसने तुरंत apron नीचे रख दिया था ताकि मैं उसके ऊपर गिरू तो fortunately मुझे कुछ हुआ नहीं Later she put me on her own bed and covered me with a clean white handkerchief I slept dreaming of my home, my wife and my children और बाद में उन्होंने क्या किया, वो जो woman थी उस woman ने उनको अपने ही bed पे बोला तुम सोजा यहां पे और अपने handkerchiefs को ओडा दिया अब उनके लिए handkerchief मतलब क्या होगा हमारे लिए तो चादर ही होगी ना उनकी handkerchief So and finally he slept there because he was tired and he kept on dreaming of his home, his wife and children क्योंकि वो जहां पे इस वक्त वो है, he is scared, he is frightened उसे नहीं पता वो कहां पे है, वो यहां से कैसे निकलेगा and जब हम बहुत ज़ादा scared होते हैं जब एक्तम lonely feel करते हैं हमें हमारे घर की, हमारे parents की, हमारी family की याद आती है So now this was our chapter Gulliver Travels I hope you enjoyed it अगर जानना है आगे क्या हुआ, उसके लिए पढ़ना पढ़ेगा तो अगर मुझे ये novel पढ़ना और अगर अच्छी लगेगी तो मुझे सरूर बताना Now we are going to continue with our NCRT solutions ठीक है, तो अब हम question answer start करते हैं Question answers बहुत सार हैं लेकिन बहुत interesting है Let's begin Why did the captain send the men to the land? अब captain ने लोगों को land पे क्यों भेजा था? उसने इसलिए भेजा था Because उन लोगों को पानी सर्च करना था The captain sent the men to the land to look for water Very simple answer, the answer is to look for water Second question क्या है? Why did the men rush back to the ship? मतलब जो लोग थे वो वापस ship के तरफ क्यों दोड़े? क्योंकि उनके पीछे एक giant दोड़ रहा था The men explored the land but saw no river, spring or any inhabitants on the land अच्छा, हम ये पहले एक थोड़ा सा उनको background information देंगे कि जो लोग थे, वो land को explore कर रहे थे लेकिन उसके बाद उनको वहाँ कोई river नहीं मिला कोई spring नहीं मिला और कोई inhabitants भी नहीं मिले They rushed back to the ship because they were chased by a giant So, ये इसका actual answer है that they rushed back to the ship because they were chased by a giant Okay, next question देखते हैं हम Choose the correct answer The giant carried a reaping हो क्यों? Giant के पास एक reaping हो क्यों था? क्यों था? क्योंकि उसको कॉन की fields में जाके कॉन काटना था? He was fighting with other giants? No He was going to reap the corn? Yes He wanted to frighten Gulliver? No उसको क्या करना था? उसको सिर्फ corn को reap करना था Next question है हमारे पास They put Gulliver on the ground to look at him closely वो सब लोगों ने उसको ground पर रख दिया और बैट गए वो सब उसको देखना चाहते थे क्यों देखना चाहते थे? They had never seen a human before उन्होंने कभी life में कभी human नहीं देखा था They thought he was a doll They had never seen such a tiny man So the thing was they had never seen such a tiny man उन्होंने कभी इतना चोटा आद्मी देखा ही नहीं था क्योंकि human तो वो खुद भी थे उन्होंने कभी इतना चोटा आद्मी नहीं देखा था Next question is Gulliver कौन था? Gulliver एक farmer था? एक sailor था? Yes वो dwarf नहीं था वो giant नहीं था वो क्या था? वो एक sailor था Next question Name the creature to whom you would look like Gulliver The creature is now extant and it starts with the letter D तो ऐसा कौन सा creature है जिसको तुम Oh my god types देखोगे वो है dinosaur जो अब extant हो चुका है From the text, write the sentence that tells you the following The giant reapers were fascinated by Gulliver अब हमें यह कौन सी line से पता चलता है कि जो giant reapers थे वो fascinated थे कैसे पता चलता है इस line से They all sat on the ground to take a good look at me वो सब लोग bad guys से क्या पता चलता है वो लोग fascinated थे Next है, Gulliver was a learned man मतलब Gulliver intelligent आदमी था यह कैसे पता चलता है ठीक है On Okay So, इसका answer क्या होगा दे, यहां पे इसका मतलब है जब उसने bow किया था Please wallie line को हमें इसमें लिखना पड़ेगा That as soon as you know He moved a bit forward and then backward and then bowed down तो यहां पे हम wallie line लिखेंगे The farmer's son thought Gulliver was a toy Farmer की son को लगा Gulliver एक toy है ठीक है यह कैसे पता चलता है I on seeing me the child grabbed me from the table and put my head into his mouth अच्छा, यहां जो लिखा है Gulliver was a learned man यह हम इसका answer यह भी हो सकता है You know I went on to explore मतलब वो और जानना चाहता था इसका मतलब वो बहुत इंटेलिजेंट था Next is The farmer's wife was a kind-hearted woman अब हमें यह किस से पता चलता है कौन सी लाइन से पता चलता है Later she put me on her own bed and covered me with a clean white handkerchief इस से यह पता चलता है कि वो बहुत kind-hearted थी Done अब हमारी पास एक नया question आता है Read the following sentences carefully The giant farmer's voice was as loud as a bellowing trumpet or The giant farmer's voice was as loud as thunder When something is very cold we say it is as cold as ice This is because ice is very very cold This is as beautiful as an angel This is as hot as fire यहां हम कर क्या रहे है यहां हम दो चीजों को compare कर रहे है अब fire में और या फिर ice में और cold में As cold as ice हम compare कर रहे हैं coldness को ठीक है? तो इन्हें कहते हैं हम similes जिसको बहुत अच्छे से हम explain करेंगे grammar पार्ट में ठीक है? Now complete the following use the words given in the box As dash as a feather अब feather कैसा होता है? Feather तो बहुत हलका होता है तो we can write here As light as feather As dash as a tortoise अब tortoise कैसा होता है? Tortoise होता है slow As slow as a tortoise As dash as honey Honey कैसा होता है? Sweet So as sweet as honey As snow अब snow कैसी होती है? थंडी तो होती है लेकिन white होती है We can say as white as snow Right? इन्हें कहते हैं similes जहाँ पे हम दो चीजों को compare करते है on the basis of one common thing between them ओके और ये एक figure of speech है जो की creative writing में, poems में जब आप कुछ interesting बनाना चाहते है उन सब में use होती है So आगे भी है हमारे पास तो हम सीधर answers में जाते हैं As light as feather, as slow as a tortoise, as sweet as honey, as white as snow As strong as an ox, as gentle as night, as red as a rose, as black as toast, as light as breeze ठीक है? ओक्स कैसा होता है? Strong होता है Night कैसी होती है? Gentle होती है और dark भी कह सकते हैं As dark as night Rose कैसा होता है? Red होता है Toast कैसा होता है? Black होता है अब हम इसको black भी कह सकते हैं या toast के लिए हम इसको tasty भी कह सकते हैं या hard भी कह सकते हैं Breeze कैसी होती है? Light होती है Light के साथ मैं इसको pleasant भी कह सकते हूँ और as lovely as a breeze भी कह सकते हूँ ठीक है? So यह हो गया हमारा question अब हम आते हैं next question में उन expressions को हमें in sentences में use करना है For example, the old man's hair is as white as snow His feet were as cold as ice The newspaper boy was as slow as a tortoise I felt as light as a feather So, these are our answers Okay, आगे बड़े अब हमारे पास question है यहाँ पे खुद के comparisons क्रेट करना है This is fun As tall as Swatima, no As tall as a tree As fast as a leopard As high as Burj Khalifa Or as angry as mama, papa Korn? As angry as a giant Or as angry as a lion Kuch bhi As tiny as an ant As brave as Brave कौन होता है? Soldier So, these are our answers अब यहाँ पे अमने कुछ और लिखा है जैसे क्या लिखा है? As tall as tree Fast as rabbit High as a kite As angry as a bull As tiny as an ant And as brave as a lion Okay, आप अपने भी लिख सकते हो Now look at the pictures and discuss in the gloves Why the following events happen? You may find more than one reason for each of them अब यहाँ पे आपको यह जो कुछ images दी हुई है ठीक है यहाँ पर यह देखो जैसे यह images दी हुई है तो तुमको क्या निकालना है तुमको कुछ लिखना है जैसे यह image दी हुई है एक यह image दी हुई है ठीक है तो यहाँ पर जैसे एक आपको image दी है एक कोई park का दर्वाजा है जिसमें लिखा हुआ है एक थेटर का दर्वाजा है जिसमें लिखा हुआ है play cancelled और जो एक और image दी हुई है उसमें सिर्फ एक couple है जो की walk करें अब हमें picture composition करना है मतलब इन्हें देखके हम एक story लिखने है तो अब हम reasons कि अगर लिखा हुआ है play cancelled तो क्या-क्या reasons हो सकते हैं तो the actors were not available for the play हो सकता है actors ही नहीं आए the timings of the play got changed हो सकता है जो play के timing है वो change हो गया हो there was an accident at the backstage of the play की हो सकता है play के backstage में कोई accident हो गया हो और क्या हो सकता है अकर कोई play है मतलब कोई theater है जो cancel हो गया तो और क्या-क्या reasons हो सकते है reasons यह भी हो सकते हैं कि lockdown लग गया हो right और क्या reason हो सकता है कि कोई बहुत बड़ा कोई celebrity वहां पर आ रहा हो और उसके लिए बाकी लोगों के लिए बंद कर दिया हो तो अब मुझे थोड़े creative answers चाहिए भई तो कुछ creative answers मुझे message करो comment box में अब हम जाते हैं जो जहां पर uncle auntie walk कर रहे थे the couple wanted to spend some time together कि दोनों बड़े थगर नमरत चलो भाई वाक पे जाते हैं तो वो कुछ समय बिताना चाहते थे it was a cool night to go for a walk हो सकता है must time था वाक पे जाने का और क्या reasons हो सकते हैं हो सकता है उन लोगों ने new year resolution लिया हो कि अब हमें fit रहना है और हो सकता है doctor ने बोला हो हो सकता है वो कहीं घूमने नहीं जा रहे हैं वो कुछ लेने जा रहे हैं it can be anything लेकिन मुझे creative answers चाहिए तो अब आप मुझे creative answers देने वाले हो now look at the following examples I was trying to climb over the fence when the giant saw me the farmer's wife was choking the cat when her one year old son entered ठीक है अब यहाँ पे क्या हो रहा है यहाँ पे हम बात करे हैं past tense की जो चीज़ें already हो चुकी है I was trying to climb over मैं fence में चरने की कोशिश कर रहा था जब मुझे giant ने देख लिया farmer की wife अपनी cat को stroke कर रही थी जब उसका बेटा आया तो basically यह पूरा किसमें है past tense में है when the first one was going on in the past the second one happened मतलब एक action चल रहा है ठीक है उस simultaneously दूसरा action भी हुआ है और यह सब past की बात हो रही now we have a table जहाँ पे what was happening लिखा है and what happened लिखा है तो पहले हम इसे पढ़ लेते हैं और फिर हम इसको suitably connect करेंगे in one sentence जैसे है I was writing a letter Paul was looking out of the window He was looking for his dog मतलब वो अपने dog को धूंड रहा था I was just completing the last answer मैं बस अपना last answer complete कर रहा था The man was painting the wall मतलब जो man है वो wall को paint कर रहा था Amit was doing his homework Amit अपना काम कर रहा था अपना homework कर रहा था My mother was cooking dinner मेरी ममा डिनर बना रही थी The lights went out, light चली गई The bell rang, bell बच गई He noticed a lovely butterfly उसने एक अच्छी सी butterfly देखी He fell off the ladder, वो ladder से गिर गया I met around, मैं around से मिला My pen, pen ran out मतलब मेरी जो pen के ink खतम हो गई Ma'am said stop writing Ma'am ने बोला stop writing अब यहाँ पर आप बहुत सारी You know sentences connect कर सकते हो जैसे कि I was writing a letter When the lights went out हो सकता है I was writing a letter When the bell rang ये भी हो सकता है I was writing a letter When my pen ran out ये भी हो सकता है कि मैं जब letter लिख रहा था तो मेरा pen खतम हो गया मेरे pen के ink खतम हो गई तो इसमें बहुत सारे combinations बन सकते है तो अब हम इस तरीके से इस answer को देखेंगे मतलब यहाँ पर ये जो चीज़े सबसे important है Please note that sometimes the order of the sentence changes कि आप order change भी कर सकते हो तो आप कैसा है जैसे I was writing a letter when the lights went out Paul was looking out of the window when the bell rang When I met Arun he was looking for his dog Now next one is the man was painting the wall when he fell off the ladder ठीके तो जैसे man जो है वो अपनी wall को paint करता है जता भी वो सीडियों से गिर गया Amit was doing his homework when ma'am said stop writing Amit अपना homework करता है तो maybe जैसे class में होते है ना कुछ बच्चे जो homework करते है तो ma'am ने क्या बला Stop writing My mother was cooking dinner when the bell rang मेरी ममा डिनर बना रही थी जैसे घंटी बची तो आप अपने मन से भी कुछ भी इसमें add कर सकते हो It should be only meaningful Now complete the following suitably My I was sitting in a taxi yesterday when I saw a man running behind it मैं एक टैक्सी में बैटके जाई थी तब मैं देखा मेरे पीछे एक आदमी भागते हुए आ रहा है He was cleaning out his cupboard when He saw a dead rat lying there वो अपना पुरा जो cupboard clean कर था जब उसमें देखा कि मरा हुआ चूहा है वहां पे A mad dog ran out onto the road एक पागल dog जो था वो भाग रहा था road पे My favorite teacher walked into the room मेरी जो सबसे प्यारी teacher है, favorite teacher है तभी वो रूम के अंदर आई Now next question क्या है When we compare two things people, we add er or more to the describing word When we compare three or more things or people, we add est or most to the describing word तो basically हम बात कर रहे है degree of comparison की मतलब हम बात कर रहे है positive degree जहां पे कोई comparison नहीं होता जैसे की he is a tall man comparative degree जहां पे दो लोगों की बीच में compare होता है He is taller than Raheem और superlative degree होते है जहां पे हम 3 चीजों के बीच में compare करें या 3 से ज्यादा चीजों के बीच में compare करें जैसे की he is the tallest in the class तो जब हमें comparative degree बोलनी होते है तब हम er या more लगाते हैं जब हमें superlative degree के बारे में बात करना होगा है तो हम EST या most लगाते हैं अब यहाँ पे examples देखते हैं हम जैसे कि the sailboat is fast अब यह एक simple positive degree है मतलब यहाँ कोई comparison नहीं है तो यह कौन से degree है? यह positive degree है Next one is the car is faster than the sailboat अब यहाँ दो चीजों के बीच में comparison हो रहा है एक car के बीच में और एक sailboat के बीच में तब हमने क्या use किया? faster और एक keyword इसमें use होता है comparative degree में वो है हमारा then ठीक है? अब हमने यहाँ पे faster use किया यह है आपकी comparative degree ठीक है? अब है the airplane is the fastest of all अब हमने aeroplane को सब बाकी जितने भी modes होते हैं transport के सबसे compare किया है इसलिए हमने EST लगाया और इसको हम बोलते हैं superlative degree ठीक है? इसको हम बोलते हैं superlative degree अब हमको question में करना क्या है? यहाँ पे देखो hitting a target is difficult यह क्या है? positive degree juggling caps is more difficult than hitting a target तो juggling caps target को hit करने से ज्यादा difficult होता है दो चीजों का comparison हो रहा है तो यह comparative degree doing complicated magic trick is the most difficult thing of all मतला magic tricks को करना सबसे मुश्किल है तो हम यहाँ पे magic tricks को बाकी सारे activities से compare कर रहें तो यह हो गया आपका superlative degree अब हमें question क्या दिया हुआ है? Now complete the following in the same way using the words easy or strong skipping is easy, jumping is easier than skipping, walking is the easiest of all तो यह है हमारे answers Second question देखते है The dog is strong The horse is stronger than dog The elephant is the strongest of all तो यह हमने लिख दिया बस एक चीज है जब भी हम superlative degree use करते हैं तो यहां पे आएगा हमारा keyword the Elephant is the strongest Okay? Next हम जाते हैं हमारे next question में Now complete the following in the same way अब हमें वापस positive, comparative or superlative degree use कर ली है और जो हमें words use करने हैं वो है juicy और exciting Apple is juicy Orange is juicier than apple Sugar can is the juiciest fruit ठीक है तो इस तरीके से हमने यह लिख दिया Okay? जैसे apple is juicy Orange is the juiciest of them all And sugar can is juicier than apple तो यह है positive degree यह है comparative degree और यह है superlative degree Rock climbing is exciting Skiing is more exciting than rock climbing दो चीजों का comparison हो रहा है River rafting is the most exciting of them all यह है positive degree यह है comparative degree और यह है superlative degree ठीक है? जब हम positive degree use करते हैं तो हम first form use करते हैं मतलब हम उसमें न ER add करते हैं न EST add करते हैं fall और जैसे की cold, colder, coldest cold हो गया हमारा first form positive form हम उसे use करते हैं जब हम दो चीज़ों को compare करते हैं, तब हम comparative form यूज़ करते हैं, जिसमें more या er आता है और जब हम superlative यूज़ करते हैं, तब उसमें हम एक को बाकी सारे से compare करते हैं और उसमें हम या तो most या est को use करते हैं, ठीक है? अब हमारी पास next question है, यहाँ पे, correct the use of the describing words in the following sentences अब इसमें कुछ गरबड है, हमें उसे correct करना है, this is the simpler problem of them all अच्छा, please अब इसको try to understand मैंने बोला, एक मैं question के बारे में, एक problem के बारे में बात कर रही हूँ और जो मैंने बोला, बाकी सबसे यह simple problem है, तो simpler तो comparative degree होते है, er use किया है तो हमें यहाँ क्या use करना चाहिए, simplest, which is the lightest of the two parcels अब दो ही चीजों के बारे में हैं, तो यह lightest होगा, या lighter होगा lighter होगा, he is cleverer than I am, इसमें क्या, अब तुमने क्या बोला कि वो मुझसे ज़्यादा clever है he is cleverer than I am, क्या गरबड़े इसमें, पता लगी का, I like this the best of the two यहाँ पे दो चीजों में compare जो रहा है, best कहां से आएगा, the flood became badder as the rain increased badder जैसा कोई word होता ही नहीं है, it's worse, तो अब हम इसमें answers चेक करते हैं this is the simplest problem of all, which is the lighter of the two parcels, he is cleverer than I am, ठीक है I like this the better of the two, best of the two नहीं and the flood became worse as the rain increased bad, badder, badder जैसा कोई words नहीं होते, bad, worse, worst, वैसे good, better, best, ठीक है so we are done with this question, अब हमें punctuate करना है, punctuations क्या होते हैं आप सही जगह पे full stop use करे हो, comma use करे हो, postrophe use करे हो, exclamation mark use करे हो as per your sentence, ओके, तो अब हमें एक paragraph दिया हुआ है, यहां एक छोटा सा letter दिया हुआ है अब मैं इधर पर ही देखती हूँ, जब भी मैं use करे हूँ, यह मेरा salutation है तो D capital होना चाहिए, समीर एक proper noun है, तो समीर का S capital होना चाहिए I यहां पर capital होगा, क्योंकि मेरा sentence start हो रहा है I am sending you a photograph of my newest pet, Frisky, Frisky एक नाम है, तो इसका F capital होगा, ठीक है अब यहां पर क्या है, newest pet, अब यहां full stop आ जाएगा क्यों, क्योंकि हम मैंने बताया, मैं तुम्हें अपने newest pet के बारे में उसकी picture भेज रही हूँ अब तुम बोल रहे हो, Frisky is a bulldog and a very playful puppy, यहां पर आ जाएगा एक full stop, ठीक है अब by का be capital हो जाएगा, by next summer, summer is the name of a season, तो इस capital होगा यहां पर by next season, अब हम यहां पर एक छोटा सा pause ले रहे हैं, तो यहां आएगा comma He should be old enough to go with us on our long walks तो यह एक sentence complete हुआ, अब यहां हम full stop लगा देंगे नया sentence start हो रहा है, तो यह I capital हो जाएगा I am sure, अब यह जो M है, यह WhatsApp language है, ऐसे नहीं लिखना है, हमें complete लिखना है I am sure you are looking forward to seeing him यहां पर फिर आप लगाओगे एक full stop और यह I know you will like him फिर एक full stop Warm regards में W capital, यहां पर आएगा एक comma और Sanju का S capital ठीक है, तो अब हम देख लेते हैं हमारा answer Dear Samir, I am sending you a photograph of my newest pet Frisky is a bulldog and a very playful puppy By next summer, he should be old enough to go with us on our long walks I am, यहां पर हम यह तो I am ऐसे लिख सकते हैं यह मैंने I के साथ apostrophe लगा दिया और M, तो यह contraction हो गया Sure, you are looking forward to seeing him, I know you will like him Warm regards, Sanju ठीक है, यह भी हो गया अब हमारे पास कुछ sentences हैं जिनने हमें punctuate करना है पहला sentence है, next Wednesday Next Wednesday, my sister Meeta is going to join the State Bank of India पहली चीज़, N capital, start of the sentence Next Wednesday, Wednesday is the name of a day W capital, next Wednesday, my sister Meeta So, यहां पे कॉमा नियागा, next Wednesday My sister Meeta ka M capital, Meeta is the name My sister Meeta is going to join the State Bank of India, it's the name of a bank Next is the, ठीक है, the dog wags its tail when it's pleased But, a cat waves its tail when it's angry full stop Capital W When I went fishing, I caught an old shoe, ठीक है When I went fishing, I caught an old shoe, a plastic bag and a bad cold तो जब मैं fishing के लिए गया था, मैंने क्या-क्या पकड़ा? एक plastic bag, एक old shoe और जुखाम ठीक है, तो अब यह हमारे she fed the baby, she में S capital हो जाएगा She fed the baby, wash the dishes, put the lights off and went to sleep यह सब करके वो सोने को गई She fed the baby, wash the dishes, put the lights off and went to sleep अब यहां पे wasn't का W capital Wasn't Tim, capital T Wasn't Tim born on the 26th of January का J capital, 1989 and a question mark ठीक है, ओ no, O capital, no के बाद exclamation mark The में T capital, oh no, the bus has gone full stop ठीक है, अब हम इसके answers देख लेते हैं ओके यह सारे हम discuss कर चुके हैं, तो बस एक बार फटा फट देख लो उसके बाद हम आगे जाते हैं 26th of January का J has to be capital, okay, that's it अब हम आगे जारें Let's find out तो अब यहाँ पर बात करें कि हमें यहाँ पर general knowledge की बात चल भी है कि एक California का एक giant tree कौन सा है, उसका नाम है Redwood trees, sorry, Redwood trees of California एक giant bird कौन सी है? The bird is ostrich Giant land animal, elephant A giant water creature, whale A giant reptile, crocodile A giant aeroplane, A380 Then, now, we are done and then we have another question You woke up one morning and found yourself in the land of dwarves अब एक दिन उठे हो आपने देखा सब टाइनी टाइनी है, सब डौफ से मतलब सब की height जोना maximum आपके घुटने तक आ रही है And आप वहाँ पे एक giant हो Write a paragraph describing your experiences there And how you got back home finally You may begin like this Everything around me looked different अब इस तरीके से start करके अपनी एक interesting सी story बनानी है जो आप खुद भी बना सकते हो Example के तौर पे हम यह दिख लेते है Everything around me looked different Men and women were so tiny And children They appeared as if they were big dots on the ground सब कितने छोटे छोटे ते ऐसा लग रा था सब ground पे छोट छोटे dots बनाय हुए है All the houses were only one and a half feet high मतलब जितने भी घर थे वो one feet एकदम छोटे इतने बड़े बड़े घर थे वहाँ पे The dishes in which these dwarf people ate Were two or three inches in diameter So मतलब जो जिस plate में वो खाना खाते थे वो इतने छोटी छोटी plates थी I had never had such experience in my life मैंने ऐसा कभी feel नहीं किया था I was surprised to see them all मैं उन सब को देख के बहुत surprised था But equally happy to find that these dwarf people were so kind to me लेकिन मैं खुश भी था ये देख के कि ये लोग मुझे कितने kind हैं They helped me to go back home और उन्होंने में को help किया ताकि मैं वापस अपने घर चले जाऊं So guys that's it And finally the question answers are over Thank you so much I hope ये question answers आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे Chapter हम read करी चुके हैं कोई doubt नहीं होना चीए लेकिन अगर doubt है तो please comment box पे लिख देना And I'll solve your doubt ठेक है? So, मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम start करने वाले हमारा 8th unit 5th Marigold book तब तक के लिए stay tuned and connected Stay safe, very important Bye-bye